Hello friends, once again welcome back. So आज के इस वीडियो में हम एकात्म मानवतावाद के बारे में समझेंगे और जानेंगे कि एकात्म मानवतावाद क्या होता है और यह कैसी विचारधारा है और इसके प्रतिपादक कौन थे। ठीक है, तो सारा पॉइंट डिस्कस करेंगे इस वीडियो में और इससे रिलेटेड जो भी क्वेश्चन बन सकते हैं आपके एग्जाम में, मैं उन, उन सारे MCQs को इस वीडियो के एंड में ऐड की हूँ। ठीक है, तो आप लोग वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और लाइक शेयर करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। ठीक है, तो सबसे पहले समझेंगे कि एकात्म मानवतावाद क्या होता है और उससे भी पहले हम लोग पंडित Deen Dayal Upadhyaya के, यानी कि जो इसके प्रतिपादक हैं, ठीक है, इसका प्रतिपादन किसने किया था, तो एकात्म मानवतावाद का प्रतिपादन आपके पंडित Deen Dayal Upadhyaya ने किया था। तो उनके बारे में थोड़ा सा ब्रीफ introduction देखेंगे। वैसे आप लोग को पता है, लेकिन फिर भी एक वे में चलेंगे तो सही रहेगा। ठीक है, इस तरह से आप एग्ज़ाम में भी आंसर देंगे तो सही रहेगा। जो आने वाले स्टूडेंट हैं उन लोगों के लिए भी हेल्पफुल रहेगा और आपके लिए भी। ठीक है, तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं बिना टाइम वेस्ट किए और देख लेते हैं कि पंडित Deen Dayal Upadhyaya कौन थे। ठीक है, तो पंडित Deen Dayal Upadhyaya राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ के, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ यानी कि आरएसएस के चिंतक और संगठनकर्ता थे। वे भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष भी रहे हैं। ठीक है, आ, ये भारतीय जनसंघ जो अभी बदल के, जिसका कन्वर्जन होके अभी क्या हुआ है, तो बीजेपी के रूप में। अभी इसका वर्तमान रूप क्या है, तो बीजेपी है। क्या है, भारतीय जनता पार्टी है। भारतीय जनता पार्टी पहले भारतीय जनसंघ के रूप में थी। ठीक है, तो वही कह रहा है कि वे भारतीय जनसंघ के अध्यक्ष भी थे और अध्यक्ष भी रहे हैं। उन्होंने भारत की सनातन विचारधारा को युग युगानुकूल यानी कि युग के अनुकूल रूप में प्रस्तुत करते हुए देश को एकात्म मानवतावाद नामक विचारधारा दी। ठीक है, उन्होंने उनका ये एक कॉन्सेप्ट है। ठीक है, ये किसने दिया, तो पंडित Deen Dayal Upadhyaya ने दिया। उन्होंने इस विचारधारा को जो भी पाश्चात्य विचारधारा थी उसके अगेंस्ट निकाला। मतलब इनका विचार था कि जो भी पाश्चात्य विचारधारा है हम उस विचारधारा के अनुसार क्यों चलें, हमारा भी अपना एक कॉन्सेप्ट होना चाहिए। तो इन्होंने क्या दिया, एकात्म मानवतावाद, जैसे साम्यवाद हुआ, ये सब क्या है, तो आपके पाश्चात्य विचारधारा हैं। ठीक है, तो इन्होंने अपनी खुद की एक विचारधारा, एक कॉन्सेप्ट या एक दर्शन कह सकते हैं, इन्होंने दिया। किसको दिया, तो भारतीय जनसंघ को दिया। ठीक है, और उन्होंने कहा कि आप इस कॉन्सेप्ट के थ्रू, उन्होंने कहा कि आप सिर्फ कि, किसका विकास करिए, तो मनुष्य का विकास करिए। ठीक है, इसको इस एकात्म मानवतावाद के कॉन्सेप्ट में इन्होंने केंद्र में मनुष्य को रखा और कहा कि आप सिर्फ सिर्फ मनुष्य का विकास करिए, ऑटोमेटिक जो भी चीज़ें हैं, जैसे आप मनुष्य का विकास करेंगे तो उसके परि, उसका परिवार विकसित होगा, परिवार विकसित होगा तो समाज विकसित होगा, और समाज विकसित होगा तो एक राष्ट्र विकसित होगा, और एक राष्ट्र विकसित होगा तो विश्व होगा विकसित, और जब विश्व विकसित होगा तो पूरा ब्रह्मांड विकसित होगा। तो उन्होंने कहा सिर्फ इस पे बल दिया है इस एकात्म मानवतावाद के ज़रिए कि आप सिर्फ किसका विकास करिए तो मनुष्य का विकास करिए, व्यक्ति का विकास करिए, ठीक है। ऑटोमेटिक सारी चीज़ें क्या होती जाएंगी, विकसित होती जाएंगी, ठीक है। तो अब देख लेते हैं एकात्म मानवतावाद क्या है। अभी एकात्म मानवतावाद के बारे में मैंने थोड़ा सा introduction दिया है कि इसके सेंटर में कौन है, ठीक है। ये सर्पिलाकार मंडलाकृति है, ठीक है, जिसके सेंटर में मनुष्य को रखा गया है, मानव को रखा गया है। मानवतावाद इसीलिए नाम दिया गया है, ठीक है। मनुष्य को, मानव को क्या किया गया है तो सेंटर में रखा गया है और कहा गया है कि आप सिर्फ मानव का विकास करिए, ये जो समाज है वो जब इसका विकास होगा तो एक समाज विकसित होगा, और जब समाज विकसित होगा तो जि, जितने भी घेरे हैं वो सारे विकसित होते जाएंगे, ठीक है। ये समाज का घेरा है, ये राष्ट्र का घेरा है, इस तरह बहुत सारे घेरे हैं, उसको हम लोग अच्छे से समझेंगे, ठीक है। ये सर्पिलाकार मंडलाकृति क्या होती है, इसको मैंने आपके MCQs वाले वीडियो में भी अच्छे से समझाया हुआ है, यहाँ भी अच्छे से समझा देती हूँ, ठीक है। तो देख लेते हैं एकात्म मानवतावाद क्या है। कह रहा है कि पंडित Deen Dayal Upadhyaya द्वारा दी गई दी गई एक राजनैतिक विचारधारा है। इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में पूछ सकते हैं कि यह कैसी विचारधारा है, ठीक है। तो यह एक क्या है, तो राजनैतिक विचारधारा है। किसकी विचारधारा है, तो पंडित Deen Dayal Upadhyaya की विचारधारा है। कह रहे कि एकात्म मानवतावाद एक ऐसा विचारधारा है जो सर्पिलाकार मंडलाकृति द्वारा स्पष्ट की जा सकती है। जैसे सर्पिलाकार मंडलाकृति ऐसे कर सकते हैं, ठीक है, ऐसे मैं इसको साफ कर देती हूँ आपको समझ में सम, समझाने के लिए, ठीक है। तो जो सर्पिलाकार मंडलाकृति द्वारा स्पष्ट की जा सकती है, जिसके केंद्र में व्यक्ति है, व्यक्ति से जुड़ा हुआ, जैसे ये मान लीजिए ये केंद्र है, ठीक है, केंद्र से इससे जुड़ा हुआ क्या है, तो एक घेरा परिवार का है, ये परिवार का घेरा हो गया। उसके बाद एक घेरा क्या है, समाज का है, ठीक है। समाज से जुड़ा हुआ घेरा एक जाति का है, और जाति के बाद फिर एक राष्ट्र का है, और राष्ट्र के बाद एक क्या है, विश्व का है, और विश्व के बाद अनंत ब्रह्मांड का है, ठीक है। तो इन्होंने कहा कि आप सिर्फ मनुष्य का विकास करिए, किसका विकास करिए, तो मनुष्य का, और ऑटोमेटिक क्या होती जाएंगी, ये सारी चीज़ें विकसित होती जाएंगी। किसके थ्रू कहा, तो एकात्म मानवतावाद के थ्रू इन्होंने कहा। ये कॉन्सेप्ट, ये जो दर्शन है वो यही कहता है कि आप सिर्फ मनुष्य का विकास करिए, बाकी सारी चीज़ें अपने आप ही विकसित होती जाएंगी, ठीक है।
तो ये किसका दर्शन है? तो ये आ, इसी कॉन्सेप्ट पे आप कह सकते हैं कि इसी कॉन्सेप्ट पे आपकी जो बीजेपी है, अभी भारतीय जनता पार्टी जो है, इसी कॉन्सेप्ट पे काम करती है। ठीक है, ये उसका दर्शन है। ये इसी दर्शन कह सकते हैं कि इसी से इंस्पायर होके वो वर्क करती है। ठीक, तो ये किसका दर्शन है? तो बीजेपी का दर्शन है और इसके प्रतिपादक आपके पंडित Deen Dayal Upadhyaya जी हैं और इसी कॉन्सेप्ट पे आपकी बीजेपी भी काम करती है। ठीक है, तो कह रहा है कि जिसके केंद्र में यह क्या है, तो सर्पिलाकार मंडलाकृति है। ठीक है, क्या है? तो सर्पिलाकार मंडलाकृति है जिसके केंद्र में व्यक्ति है। क्या है? व्यक्ति है। व्यक्ति से जुड़ा हुआ एक घेरा परिवार का है, परिवार से जुड़ा हुआ घेरा समाज का है, फिर जाति का है, फिर राष्ट्र का है, उसके बाद विश्व का है, फिर अनंत ब्रह्मांड का है। ठीक है, ब्रह्मांड का है और जो अपने आप में इन सारी चीज़ों को समाविष्ट करके रखा है। और इसके द्वारा कहा गया है कि आप मनुष्य का विकास करिए, इस तरह ब्रह्मांड भी क्या होगा, विकसित होता जाएगा। ठीक है, तो आई होप आप लोगों को समझ में आ गया होगा। कह रहा है कि यह एक ऐसी धारणा है जो सिखाता है कि सभी एक दूसरे से जुड़कर अपना अस्तित्व साधते हुए एक दूसरे के पूरक एवं स्वाभाविक सहयोगी हैं। ठीक है, मतलब कह रहा है कि मनुष्य मनुष्य जो है उसका विकास करिए, फिर वो भी वो भी किससे जुड़ा है, तो समाज से जुड़ा है। समाज किससे जुड़ा है, तो राष्ट्र से जुड़ा है। राष्ट्र किससे जुड़ा है, तो इस तरह से वो करते करते वो ब्रह्मांड से ये चीज़ें जुड़ी हैं। तो यह एक दूसरे का अस्तित्व बनाए रखने के लिए ज़रूरी है कि ये दोनों एक दूसरे का पूरक बने, ठीक है, स्वाभाविक सहयोगी बने और इस तरह ये सहयोग भी सहयोगी भी हैं। ठीक है, और एक दूसरे का सहयोग करते हैं, एक तरह एक दूसरे के पूरक हैं और इस तरह क्या होते हैं, वो अपना विकास करते हैं। कह रहे कि यह एक ऐसी धारणा है जो सिखाता है, जो हमें सीख देता है कि सभी एक दूसरे से जुड़कर अपना अस्तित्व साधते हुए एक दूसरे के पूरक एवं स्वाभाविक सहयोगी हैं। इसमें कोई संदेह और कोई संघर्ष नहीं है। ठीक है, इसमें कोई संदेह नहीं है, इसमें कोई डाउट नहीं है। ठीक है, तो वही कह रहे हैं कि एकात्म मानवतावाद राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का मार्गदर्शन है। ये किसका मार्गदर्शन है? तो राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ का, यानी कि आरएसएस का मार्गदर्शन है। यह दर्शन पंडित Deen Dayal Upadhyaya द्वारा दिया गया था। कब दिया गया था?
तो 22 से 25 अप्रैल जैसे इनका भाषण था, ठीक है, मुंबई में इनका एक व्याख्यान था, भाषण था, जो कब वो वहाँ पे कोई प्रोग्राम था जो 22 से 25 तक चला, ठीक है। तो 22 से 25 अप्रैल 1965 को मुंबई में दिए गए व्याख्यान के रूप में इन्होंने एकात्म मानवतावाद को क्या किया, प्रस्तुत किया, यानी कि ये अस्तित्व में आया, ठीक है। और उसके आ, कुछ वर्षों बाद इसको पूरी तरह से आरएसएस के लोग और भारतीय जनता पार्टी के लोग पूरी तरह से अपना दर्शन बना लिए, अपना एक चलने का या कह सकते हैं काम करने का एक तरीका या जो भी कह सकते हैं कि एक मैनर जो है वो बना लिए, एक कॉन्सेप्ट बना लिए, इसको एक दर्शन बना लिए कि इसी के हिसाब से हमको आगे की चीज़ों को विकसित करना है, ठीक है। अब राष्ट्रीय स्वयंसेवक नाम आ ही गया है तो इसके बारे में भी थोड़ा सा जान लेते हैं, आरएसएस के बारे में। तो इसकी स्थापना किसने की? तो डॉक्टर केशव बलराम हेडगेवार ने। कब किया था? तो 27 सितंबर 1925 को, ठीक है। डॉक्टर केशव बलराम बलिराम हेडगेवार ने 27 सितंबर 1925 को राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना की। किसने की? तो डॉक्टर केशव बलिराम हेडगेवार ने, ठीक है। ये क्लियर हुआ। इसका मुख्यालय कहाँ है? तो नागपुर, महाराष्ट्र, ठीक है, नागपुर में इसका मुख्यालय है, ठीक है। उद्देश्य क्या है? तो किस उद्देश्य से इसकी स्थापना हुई? तो मातृभूमि के लिए निस्वार्थ भाव से सेवा। इसका एक ही उद्देश्य है कि मातृभूमि के लिए निस्वार्थ भाव से सेवा करना, ठीक है। ये आरएसएस का उद्देश्य है, ठीक। अब कुछ MCQs है जिनको डिस्कस कर लेते हैं, जिनको जान सकते जान लेते हैं, क्योंकि ये इस तरह के क्वेश्चन आपके एग्जाम में बन सकते हैं। पूछ रहा है कि एकात्म मानवतावाद विचारधारा कब अस्तित्व में आया? तो 22 अप्रैल, 23 अप्रैल, 25 अप्रैल, उपरोक्त सभी। तो मैंने ये सारे दिए हुए हैं डेट्स, ये इस तरह से इन तीनों में से कोई भी डेट्स आपके एग्जाम में पूछ सकता है। वैसे या तो 22 पूछेगा नहीं तो 25, ठीक है। तो कोई भी डेट आए इन तीनों में से तो आपका ये तीनों ही सही रहेगा, ठीक है। ऑप्शन में ये अगर तीनों दिख जाते हैं तो आप लोग करेक्ट कर दीजिएगा, ठीक है। वैसे 22 अप्रैल भी सही रहेगा और 25 अप्रैल भी सही रहेगा, ठीक है। तो वही कह रहा है कि एकात्म मानवतावाद विचारधारा कब अस्तित्व में आया? तो 25 अप्रैल आप कर सकते हैं, अगर ऑप्शन में 22 अप्रैल दिया है तो ये भी करेक्ट हो जाएगा, ठीक है। आगे देख लेते हैं, राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की स्थापना किसने की? तो ऑप्शन दे रहा है कि पंडित Deen Dayal Upadhyaya, दूसरा ऑप्शन है डॉक्टर श्यामा प्रसाद मुखर्जी, तीसरा ऑप्शन है डॉक्टर केशव बलराम हेडगेवार और चौथा ऑप्शन है इनमें से कोई नहीं। तो आप लोगों का जो तीसरा ऑप्शन है ये करेक्ट हो जाएगा, डॉक्टर केशव बलराम हेडगेवार ने राष्ट्रीय स्वयंसेवक संघ की यानी कि आरएसएस की आरएसएस की स्थापना की, ठीक है। अगला क्वेश्चन देख लेते हैं।
एकात्म मानवतावाद के प्रतिपादक कौन है? ठीक है, तो ये उपाध्याय जी हैं, ये सबको पता है, मैंने पोल में भी क्वेश्चन पूछा हुआ था और आप लोगों ने आंसर भी किया था। ठीक, तो एक एक और क्वेश्चन है, इसको भी देख लेते हैं, और भी आगे क्वेश्चन है। एकात्म मानवतावाद विचारधारा के केंद्र में कौन है? तो केंद्र में कौन है, मैंने अभी बताया कि ये सर्पिलाकार मंडलाकृति है। ठीक है, जिसके केंद्र में कौन है, तो व्यक्ति है, उसके बाद परिवार है, परिवार से घिरा हुआ समाज है, समाज से घिरा हुआ एक जाति है, और जाति से घिरा हुआ राष्ट्र है, और राष्ट्र से घिरा हुआ क्या है, तो विश्व है, और विश्व से घिरा हुआ आपका ब्रह्मांड है। तो इस तरह आप चीज़ों इसको विकसित करिए, इस तरह ये सारी चीज़ें क्या होती जाएंगी, विकसित होती जाएंगी। और ये ये ब्रह्मांड और व्यक्ति का संबंध भी दर्शाता है। ठीक है, एक तरह से इनका संबंध भी दर्शाता है। इस तरह ये सारी चीज़ें जुड़ी हुई हैं आपस में। ठीक है, कहीं भी अलगाव नहीं है। तो एकात्म मानवतावाद यही कहता है कि ये सारी चीज़ें एक साथ जुड़ी हुई हैं और अपनी अपना सहयोग ये स्वयं करती हैं। तो आप सिर्फ किसका विकास करिए, मनुष्य का विकास करिए, ये सारी चीज़ें धीरे धीरे विकसित होती जाएंगी। तो वही पूछ रहा है क्वेश्चन में आ, कि एकात्म मानवतावाद विचारधारा के सेंटर में कौन है, केंद्र में कौन है? तो पहला ऑप्शन है समाज, दूसरा ऑप्शन है परिवार, तीसरा ऑप्शन है व्यक्ति, चौथा ऑप्शन है राज्य। तो आपका तीसरा ऑप्शन क्या हो जाएगा, करेक्ट हो जाएगा। ठीक है, आगे देख लेते हैं। अब सॉरी यहाँ पे कोई क्वेश्चन नहीं है, ठीक है, तो वीडियो को लाइक शेयर करते रहिएगा और चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। इस तरह की वीडियो और भी अपलोड करा दी जाएंगी जो आपके आने वाले एग्जाम में हेल्पफुल रहेगा। ठीक है, थैंक यू वेरी मच.